Hello everyone, I am Ramesh Nishad and welcome you all on behalf of Abhipsa and Abhipsa team. And आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं UNSEEN PSSAGE के बारे में। UNSEEN PSSAGE जो कि अक्सर एग्जाम में आते रहते हैं, चाहे वो नौवीं की बात हो, चाहे दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं, कॉलेज, यहाँ तक कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी UNSEEN PSSAGE के क्वेश्चंस आते रहते हैं। तो आज के इस वीडियो लेक्चर को देखने के बाद मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि आपके लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है और इस वीडियो को देखने के बाद आप UNSEEN PSSAGE को बहुत ही आसानी से बनाना सीख जाएंगे। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि seen passage and unseen passage होते क्या हैं। सीन पैसेज जिसे पठित गद्यांश कहते हैं, जो कि हमारे लेसन में ऑलरेडी होता है, यानी सीन पैसेज वो होता है जिसे हमने अपने लेसन में ऑलरेडी पढ़ा हुआ है। UNSEEN PSSAGE इट मीन्स अपठित गद्यांश जिसे हमने लेसन में नहीं पढ़ा हुआ है। और UNSEEN PSSAGE कहीं से भी दिया जा सकता है, किसी भी टॉपिक से रिलेटेड दिया जा सकता है। तो ये होता है UNSEEN PSSAGE। UNSEEN PSSAGE जो होता है वो डेढ़ सौ वर्ड्स के, दो सौ वर्ड्स के, ढाई सौ वर्ड्स के या तीन सौ वर्ड्स के होते हैं और उसके अकॉर्डिंग कुछ कुछ क्वेश्चंस दिए जाते हैं और उन क्वेश्चंस के आंसर्स हमें पैसेज के ही अकॉर्डिंग देने होते हैं। तो ये होता है UNSEEN PSSAGE। जैसे कि आप देख लीजिए, आपने इस स्टोरी के बारे में तो देखा, सुना या पढ़ा होगा, जैसे खरगोश एंड कछुए की स्टोरी के बारे में। तो ये जो स्टोरी है, इसी स्टोरी से रिलेटेड कई सारे पैसेज दिए जाते हैं, यानी UNSEEN PSSAGE जो है वो कहीं से भी दिए जा सकते हैं और इसके अकॉर्डिंग कुछ कुछ क्वेश्चंस दिए जाते हैं। तो UNSEEN PSSAGE को सॉल्व करते समय, UNSEEN PSSAGE के क्वेश्चंस को सॉल्व करते समय हमें इन चीज़ों को ध्यान रखना है कि जब भी हमें UNSEEN PSSAGE का क्वेश्चन मिलता है तो हम क्या करें। तो अक्सर आपको पता होगा कि जितने भी एग्जाम्स होते हैं उन एग्जाम्स में लगभग पंद्रह मिनट्स के आसपास आपको अलग से एक्स्ट्रा टाइम दिया जाता है। उस समय आप चाहे तो UNSEEN PSSAGE को आप आसानी से पढ़ सकते हैं, लेकिन ध्यान ये रखिए कि हम डायरेक्ट UNSEEN PSSAGE को नहीं पढ़ेंगे। तो किसको पढ़ेंगे? तो हम सबसे पहले पढ़ेंगे क्वेश्चंस, ताकि जब क्वेश्चंस हमारे दिमाग में रहेंगे तो हम पैसेज में उन चीज़ों को, उन क्वेश्चंस के आंसर्स को देखने की कोशिश करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे, रिकॉल करने की कोशिश करेंगे। जैसे एग्जाम्पल के लिए, यदि आपको कोई चीज़ें, कोई क्वेश्चन पूछा जाता है या कोई आपको कोई शब्द कहता है तो आप उस शब्द को ध्यान में रखते हो कि हाँ उसका आंसर क्या हो सकता है। जैसे कि आपने ये स्टोरी नहीं पढ़ी हुई है, यदि मैं आपसे पहले से क्वेश्चन करता हूँ, इस स्टोरी में कौन-कौन, किसके किसके बीच में कंपटीशन हुआ, तो आप दिमाग, आपके दिमाग में रहेगा ना ये क्वेश्चन, कहाँ पे हुआ, प्लेस आपके दिमाग में रहेगा, कौन कौन थे वहां, कौन जीता, तो कौन जीता आपके दिमाग में रहेगा क्वेश्चन, हाँ कौन जीता है, खरगोश जीता कि कछुआ जीता, खरगोश जीता कि कछुआ जीता, इस तरह के क्वेश्चंस रहेंगे ना। तो जब आप पैसेज पढ़ोगे ना तो आपके दिमाग में ये सारी चीजें घूमती रहेगी, हाँ कौन जीतता है, कौन जीता है, कहाँ पे हुआ, कौन सा कॉम्पिटिशन था, दौड़ वाला था, कहाँ पे था, इसके अलावा कौन सा पुरस्कार मिला। ये क्वेश्चन अगर मैंने पूछा तो पुरस्कार क्या था, क्या मिला उसको, गोल्ड मिला, सिल्वर मिला, क्या मिला। तो ये क्वेश्चन आपके दिमाग में रहेंगे ना, तब जब आप इस स्टोरी को पढ़ोगे तो आपके दिमाग में ये स्टोरी एकदम आसानी से रहेगी और जितने भी क्वेश्चंस रहेंगे उनके आंसर्स आपको मिलते जाएंगे। तो क्या करना है, क्वेश्चंस को पहले पढ़ना है, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपको पैसेज में जाना है, तो ये करना है। इसके अलावा आपको क्या-क्या करना है, इसके अलावा एग्जाम में पेन अलाउ नहीं होता, यानी पेन को जैसे पेन से आप जो है क्वेश्चन, अ, जो क्वेश्चन पेपर है उसमें आप मार्क नहीं कर सकते। तो आप क्या करेंगे, आप जो है एक पेंसिल पकड़िए और फर्स्ट क्वेश्चन को आप ही देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर आपको जैसे मिलता है कि यहाँ पे जैसे मिल गया तो आप जो है हल्का सा लिख लीजिए ताकि किसी को दिखाई ना दे, सिर्फ आपको दिखाई दे हल्का से। दूसरा का आंसर यहाँ मिल गया तो ऐसे, तो ऐसे आप क्या है थोड़ा थोड़ा आप टिक लगा के रखिए ताकि आप जब सॉल्व करोगे तो क्या होगा, आपको आंसर्स आसानी से मिलते जाएंगे। इसके अलावा इस तरह से आप रीड करेंगे। इसके अलावा आपको क्या करना है कि आप जो है इसे लास्ट में मत बनाइए, आपको जब भी समय मिलता है इसको एकदम कठिन मत समझिए, जब भी आपको समय मिलता है उस समय आप इसको बनाइए, ठीक है। तो इस तरह से आप करिए। इसके अलावा आप क्या करेंगे, इसके अलावा ये जो चीज़ें हैं, जो UNSEEN PASSAGE है, ये एक सीक्वेंस को फॉलो करता है, यानी जो फर्स्ट क्वेश्चन का जो आंसर होता है वो आपको शुरू में ही मिलेंगे, फर्स्ट पैराग्राफ में, सेकंड पैराग्राफ में। सेकंड क्वेश्चन के जो आंसर रहेंगे वो भी आपको फर्स्ट पैराग्राफ में, सेकंड पैराग्राफ में, थर्ड पैराग्राफ के आसपास ही मिलेंगे। इट मीन्स आप ये मान के चलिए कि जो फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन का जो आंसर है आपको फर्स्ट में मिलेंगे, सेकंड क्वेश्चन का आंसर सेकंड में मिलेंगे, थर्ड क्वेश्चन का आंसर थर्ड में मिलेंगे, वैसे ही लास्ट का वैसे ही होगा, लास्ट क्वेश्चन का आंसर आपको लास्ट मिलेंगे। ऐसे ही UNSEEN PASSAGE, जितने भी UNSEEN PASSAGE आते हैं वो एक सीक्वेंस को फॉलो करते हैं, इसलिए आपको काफी आसानी होती है। तो ऐसे ही आप देखिए, ट्राई करिए कि आप फर्स्ट क्वेश्चन है यानी आप शुरू में पहले देखिए। कभी कभार ऐसा होता है कि फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर लास्ट में दे देते हैं या लास्ट क्वेश्चन का आंसर शुरू में दे देते हैं, ये कभी कभार होता है, लेकिन हमेशा सीक्वेंस को फॉलो किया जाता है। तो इस रूल को आप अच्छे से याद रखिए। इसके अलावा कुछ कुछ की पॉइंट्स है, आपके जितने भी क्वेश्चंस आते हैं, इन क्वेश्चंस कैसे आते हैं, किस तरह से आते हैं, तो ये जो क्वेश्चंस है वो इस तरह से पूछे जाते हैं, डब्ल्यू एच से, व्हाट से, क्या, व्हाट, व्हाट वाज देयर, इस तरह से कई सारे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। What was the competition, competition क्या था, क्या कंपटीशन था, ठीक है, व्हाट वाज देयर, वहां क्या था, ठीक है, उनके नाम क्या क्या थे। तो व्हाट से क्या कई सारे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं।
वेन से पूछा जा सकता है, वेन मीन्स कब, यानी उस टाइम ड्यूरेशन को पूछा जा सकता है, वेन कब के सेंस में, समय के सेंस में। वेयर के सेंस में आप पूछा जा सकता है, वेयर इट मीन्स कहाँ, प्लेस को पूछा जा रहा है, जैसे कंपटीशन था तो कहाँ पे था, किस जगह पे था, वेयर। वाई रीजन पूछा जा सकता है, क्यों दोनों के बीच में कंपटीशन क्यों हुआ, इसके पीछे इसका क्या रीजन है, तो क्यों में आपको रीजन बताना पड़ेगा वाई का। विच कौन सा, कौन सी जगह, विच प्लेस, ठीक है। तो इस तरह से कई सारे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। हु इट मीन्स किसी व्यक्ति को पूछा जा रहा है या किसी जीव को पूछा जा रहा है तो हु का यूज आ जाएगा। हाउ से कई सारे क्वेश्चन बनेंगे। हाउ मीन्स कैसे, किस तरीके से। इसके अलावा जैसे मैंने जोड़ दिया हाउ मच यानी कितने, अनकाउंटेबल, अकाउंट जो भी अगणनीय चीजें हैं, अनकाउंटेबल जो नाउन्स है उसके लिए यूज होता है हाउ मच कितना। यदि मैंने जोड़ दिया मेनी यानी काउंटेबल नाउन के साथ हाउ मेनी कितने, कितने व्यक्ति थे, कितने लोग थे, कितने जीव थे, ठीक है, हाउ मेनी कितने। इसके अलावा यदि मैंने जोड़ दिया how far, it means how far कितनी दूरी, दूरी की बात हो रही है। इसके अलावा मैंने जोड़ दिया how often, how often it means कितनी बार। तो इस तरह से हाउ से कई सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो ऐसे आपको क्या रखना है, इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा आपको क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं एंटोनिम्स से, सिनोनिम्स से। एंटोनिम्स और सिनोनिम्स क्वेश्चन आंसर्स तो रहेंगे ही, इसके साथ साथ कभी कभी पूछते हैं एंटोनिम्स क्या है, इसका एंटोनिम्स क्या है, सिनोनिम्स क्या है। तो इसको आपको सबसे पहले क्या करना है, अपने माइंड में आपको ढूंढना है, माइंड में कि हाँ मैं जानता हूँ क्या इसका मीनिंग, यानी इसका सिनोनिम्स या इसका एंटोनिम्स क्या हो सकता है। जैसे गुड है तो उसका बैड हो गया। तो ऐसे ही आपको क्या करना है, एंटोनिम्स सिनोनिम्स आपको क्या ढूंढना है, पहले दिमाग में ढूंढना है। अगर नहीं मिलता है तो आप उस पैसेज में जाइए, उस वर्ड को ढूंढिए और उसका मीनिंग क्या हो सकता है उसको आप पढ़िए, उस सेंटेंस को पढ़िए, तो आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ ये इस सेंस में यूज हुआ है। तो ये हो गया एंटोनिम्स सिनोनिम्स। इसके अलावा एक और चीज़ है, वो है टाइटल। तो टाइटल क्या है, कैसे ढूंढना है? तो टाइटल बहुत ही सिंपल चीज़ है। टाइटल इट मीन्स, टाइटल जो होता है ना वो उसका एक सार है। जैसे खरगोश कछुआ है तो उसके बारे में पूरा सार वही है, तो वैसे ही एक टाइटल होता है। जैसे कई सारी चीज़ें, जैसे इन्वायरमेंट के बारे में बार बार बात हो रही है तो इन्वायरमेंट आपका टाइटल हो गया। जैसे science के बारे में बार बार वो चीज़ें आ रही है तो वंडर्स ऑफ science, ठीक है। तो ऐसे ही आपको क्या करना है, एक टाइटल, टाइटल ढूंढना है। तो टाइटल ढूंढने के लिए आपको एक मैं ट्रिक बता रहा हूँ कि जो यदि आप पैसेज पढ़ रहे हो तो एक ही वर्ड यदि बार बार आया है, बार बार रिपीट हुआ है, तो वहां पे उसका वही टाइटल हो जाता है। या फिर टाइटल जो होता है ना वो शुरू के तीन चार लाइनों में या फिर लास्ट के तीन चार लाइनों के बीच में ही होता है। तो ये होता है टाइटल, या किसके बारे में ज़्यादातर कहा गया है। तो टाइटल ढूंढना कोई बड़ी बात नहीं है। अब हम देख लेते हैं कि यहाँ पे एक UNSEEN PSSAGE है। अब इस UNSEEN PSSAGE के अकॉर्डिंग कुछ कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं, उन क्वेश्चंस के आंसर्स हम देखते हैं कि कैसे और किस तरह से हम ढूंढ सकते हैं।
तो सबसे पहले हमारा काम क्या है, हमें क्वेश्चन पहले देखना है। क्वेश्चन यहाँ पे है how was the Indian education system in ancient time. आपको कोई मीनिंग वीनिंग पता नहीं है, आपको सिर्फ क्वेश्चन देखने हैं, क्वेश्चन के बाद आपको आंसर्स देखने हैं, बस यही करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हाउ, हाउ का मतलब कैसे होता है आपको तो समझ में आ जाएगा। How was the Indian education system in ancient time, तो इस तरह से यहाँ पे पूछा जा रहा है कि, अ, ये जो इंडियन सिस्ट-, अ, जो इंडियन एजुकेशन है, यानी भारतीय जो शिक्षा सिस्टम है, प्रणाली है, वो एंशिएंट टाइम में, प्राचीन समय में कैसी थी। अब ये आपको देखना है कि Indian education system in ancient, अब यहाँ पे ढूंढिए इंडियन एजुकेशन सिस्टम, ये शुरू में ही आपको मिल गया। In the ancient time was truly world class which attracted scholars from all over the world, यहाँ तक आपका आंसर हो गया। तो आपको लिखना कैसे है, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपको आंसर्स लिखने हैं। सीधा उसको, आ, यहाँ से हमने देखा और यहाँ से ऐसे एज इट इज सीधा छाप दिए, ऐसा नहीं करना है, प्रिंटिंग नहीं करना है। आपको जैसा पूछा जा रहा है, जितना पूछा जा रहा है उतना ही बताना है, एकदम एक्स्ट्रा नहीं लिखना है। तो जो पूछा गया है वही लिखना है। तो यहाँ पे आप क्वेश्चन देखेंगे, इसके अकॉर्डिंग आपको आंसर लिखने हैं। तो यहाँ से स्टार्ट करिए, the Indian education system in ancient time, उसके बाद फिर ये वॉज आ जाएगा, वॉज, उसके बाद फिर आगे आप लिखेंगे was truly world class which attracted scholars from all over the world, ये यहाँ तक आपका कंप्लीट। ऐसे ही आपको आंसर लिखने हैं और इधर पूरा ऐसे सीधा गाड़ी स्टार्ट किए और आगे बढ़ते गए, ऐसा नहीं करना है, जितना पूछा जा रहा है उतना ही लिखना है। नेक्स्ट जैसे क्वेश्चन है, what causes the modern education list in term. अब यहाँ पे पूछा जा रहा है, ठीक है, modern education list in term, यदि इस, इस समय जो मॉडर्न एजुकेशन है वो कैसी थी, किस तरह से थी, यानी इसका कारण क्या है कि एकदम संक्षिप्त रही टर्म में। तो इसका जो आंसर हो जाएगा, आप देखिए लिस्ट वर्ड कहाँ पे है, तो यहाँ पे आप देखिए education at least in term of, तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा quality, value system and employability, यहाँ तक ये आपका आंसर हो गया। और आपको एक्स्ट्रा नहीं लिखना है, जितना पूछा जा रहा है आपको यही वही उतना ही लिखना है। टिक द करेक्ट ऑप्शन, अब यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन लगाना है। अ गुरु मीन्स, अब गुरु का मतलब क्या होता है सबको पता है। अब सबसे पहले आपके दिमाग में ये आंसर है ही, तो आपको अलग से ढूँढने की जरूरत नहीं है। गुरु का मतलब डॉक्टर होता है क्या? नो। इंजीनियर होता है? नो। लॉयर होता है? नो। आपको पैसेज को पैसेज में अलग से ढूँढने की जरूरत नहीं है, आप सीधा डायरेक्ट लगाएँगे टीचर को। इट मीन्स देखिए सबसे पहले आप अपने दिमाग में सोचिए कि हाँ इसका आंसर क्या हो सकता है मेरे अकॉर्डिंग, यानी सिनोनिम्स पूछा जा रहा है, एंटोनिम्स पूछा जा रहा है, तो ये क्या है, एक सिनोनिम्स है, ठीक है। तो सिनोनिम्स यदि खतरनाक टाइप का आ गया तो आप क्या करोगे कि गुरु का मतलब क्या है, तो आप यहाँ पे ढूंढोगे कि गुरु का मतलब क्या होता है यहाँ पे, यानी गुरु के बदला गुरु की जगह पे कोई दूसरा वर्ड आ गया जिसका मीनिंग आपको बिल्कुल भी पता नहीं है, तो आप उस सेंटेंस को देखिए, गुरु, यहाँ पे गुरु का मतलब क्या हो रहा है, ऐसे आप पढ़ेंगे ना सेंटेंस को तो आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ इस संदर्भ में यूज हुआ है। तो ऐसे ही आपको क्या करना है, सिनोनिम्स आपको देखना है। वैसे ही the term game changer is used for, ये जो वर्ड है गेम चेंजर ये किस लिए यूज हुआ है, तो गैजेट के लिए, गूगल के लिए, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए, यूट्यूब के लिए, किसके लिए यूज हुआ है। तो यहाँ पे आप देखिए, पता नहीं हमें, दिमाग में पहले हमने ध्यान लगाया कि इसका मीनिंग क्या हो सकता है, गेम चेंजर का मीनिंग क्या हो सकता है, नहीं आया दिमाग में। अब जाइए गेम चेंजर कहाँ है, देखिए गेम चेंजर वर्ड आया है यहाँ पे, गेम चेंजर, ठीक है, ऐसे ढूंढते जाना है पढ़ते हुए। उसके बाद यहाँ पे देखिए आगे और पढ़िए पीछे, technology particularly information technology has been a game changer in the process. हमें ज़्यादा नहीं पढ़ना है। यहाँ पे देखिए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी आया वर्ड, तो यही हमारा क्या हो जाएगा, यही हमारा आंसर हो जाएगा, तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। तो ये जो टर्म गेम चेंजर है वो यूज हुआ है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए, तो ये हो गया। अब नेक्स्ट देख लेते हैं question, write the antonyms of. अब यहाँ पे आ गया एंटोनिम्स, सिनोनिम्स एंटोनिम्स, ये आते ही है, आ सकते हैं भी। तो यहाँ पे देखिए मॉडर्न, मॉडर्न का एंटोनिम्स होता क्या है, तो सबसे पहले आप अपने दिमाग में लगाइए, आपको तो पता है मॉडर्न, मॉडर्न का एंटोनिम्स क्या होता है, एंशिएंट। यदि नहीं भी पता तो यहाँ पे आप ढूंढिए, यहाँ पे देखिए एक वर्ड आया हुआ है एंशिएंट, ठीक है, तो यही क्या है, यही आंसर है हमारा। नेक्स्ट देख लेते हैं पास्ट, पास्ट का जो एंटोनिम्स है वो क्या होता है, तो प्रेजेंट होता है या करंट, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो अलग से ढूंढने की जरूरत नहीं है, यदि जरूरत है तो वहां पे हम ढूंढ सकते हैं। वैसे ही choose the word from the passage which means, यहाँ पे देखिए इसका मीनिंग क्या है, person with highly developed intellect, person जो हाईली डेवलप्ड है, इंटेलेक्ट है, ज्ञानी है, उसे क्या कहेंगे, तो यहाँ पे आप ढूंढ सकते हैं, कुछ कुछ वर्ड आया हुआ है इंटेलेक्ट से रिलेटेड, ठीक है, तो ये है इंटेलेक्चुअल, ये अपना आंसर हो जाएगा। वैसे और देख लेते हैं question, why did guru earn respect, जो गुरु है वो रिस्पेक्ट क्यों अर्न करते हैं, उन्हें रिस्पेक्ट क्यों मिलता है। तो यदि आप पहले अपने दिमाग में सोचे कि क्यों मिलता है, तो उनके पास कुछ क्षमता होती है, उनके पास ज्ञान होता है, वो ज्ञान बांटते हैं, इसीलिए उनके पास उन, वो क्या करते हैं, वो रिस्पेक्ट अर्न करते हैं। तो फिर भी से आप देख लीजिए कि रिस्पेक्ट अर्न से रिलेटेड कहाँ पे है, गुरु से रिलेटेड, यहाँ पे गुरु है एंड आगे यहाँ पे दिया हुआ है respect resources who truly earn, यहाँ पे अर्न वर्ड आया है, who that respect due to his her calibre and value system. तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये वाला आंसर हो जाएगा कि उन-, क्योंकि उनके पास क्या है, उनके कैलिबर इट मीन्स क्षमता एंड वैल्यू सिस्टम, उनके पास क्या है, मूल्य प्रणाली है, तो इसकी वजह से वो क्या करते हैं, वो रिस्पेक्ट अर्न करते हैं। तो ऐसे आपको आंसर्स निकालने हैं।
अब लास्ट में हम देख लेते हैं कि इसका जो टाइटल होगा वो क्या होगा। तो टाइटल मैंने बताया है कि टाइटल कैसे ढूंढते हैं। टाइटल कोई वर्ड बार बार रिपीट हुआ रहता है तो वो होता है टाइटल, या फिर यदि टाइटल नहीं मिलता है तो वो जो स्टोरी है वो किस विषय में है, किस चीज़ को लेकर के है। या फिर ऐसा भी आप देख सकते हैं कि शुरू के तीन, शुरू के तीन लाइन, तीन चार लाइनों में या लास्ट के तीन चार लाइनों में वो टाइटल होता ही है। तो इसमें देखिए कि इनमें क्या चीज़ें हैं जिसके बारे में डिस्कस किया गया है, किसके बारे में चर्चा की गई है। तो किसके बारे में चर्चा की गई है? The Indian education system, the Indian education system यानी भारतीय शिक्षा प्रणाली, यही हो जाएगा हमारा टाइटल जिसके बारे में इस, ये जो पैसेज है इसमें पूरा जो सार है वो भारतीय शिक्षा प्रणाली से रिलेटेड है, इंडियन एजुकेशन सिस्टम से ही रिलेटेड है। तो यही हो जाएगा हमारा द इंडियन एजुकेशन सिस्टम, यही हो जाएगा हमारा टाइटल। तो ऐसे ही आपको देखना है कि किस विषय में चर्चा की गई है और ऐसे ही आप टाइटल को ढूंढ सकते हैं। या यदि आप पैसेज को पढ़ेंगे तो क्या होगा कि आपको पता चल जाएगा कि वो वर्ड बार बार रिपीट हुआ रहेगा, या फिर शुरू के तीन चार लाइनों में या लास्ट के तीन चार लाइनों में होगा, या फिर आपको पता चल जाएगा कि जो स्टोरी है, ये जो पैसेज है वो कुल मिला के किस पॉइंट को ज़्यादा फोकस किया गया है। तो ऐसे ही आप UNSEEN PSSAGE के आंसर्स बड़ी ही आसानी से, बहुत ही सरल तरीके से आप बना सकते हैं। आई होप कि आपको UNSEEN PSSAGE का ये ट्रिक काफ़ी पसंद आया होगा। मैं मिलूंगा एक इंटरेस्टिंग लेसन के साथ नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। तब तक के लिए धन्यवाद।